हेलो दोस्तों, welcome to your own channel tattoo think exam thinkers. और आज हम उपस्थित हैं Reasoning के एक और बेहतरीन टॉपिक घड़ी, जिसे Clock कहते हैं, इसके साथ और इससे संबंधित प्रश्न जो है हर प्रतियोगी परीक्षा के Reasoning पार्ट में पूछे ही जाते हैं। और इस पार्ट में हम क्या करेंगे, आपसे जो है हम ऐसी ट्रिक्स के बारे में भी बात करेंगे जो आपकी कैलकुलेशन को काफ़ी आसान कर देती है, जिससे आपको इस तरह के प्रश्नों को हल करने में बहुत सुविधा रहेगी। चूँकि यह एक Video लंबी है, पार्ट लंबा है, इसलिए इसको हमने पार्ट्स में बना रखा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, घड़ी हम सब जानते हैं, ये बेसिक चीज़ है। एक घड़ी होती है और इसमें तीन तरह की निडल्स होती हैं आपकी। एक है आपकी बड़ी निडल, बड़ी निडल होती है और एक छोटी निडल होती है। तो यहाँ जो छोटी निडल है, जो मोटी होती है, इसे घंटे की सुई कहते हैं, और दूसरी जो है आपकी जो बड़ी निडल है, यह मिनट की सुई होती है। और इसमें साथ में एक और पतली सी निडल होती है जो जिसकी लंबाई लगभग लगभग मिनट की सुई के बराबर ही होती है, परंतु उनसे संबंधित प्रश्न इसमें उतने इंक्लूड नहीं किए जाते। तो मुख्यतः हमारे पास अभी दो सुइयां हैं, एक तो घंटे की सुई और दूसरी क्या है आपकी मिनट की सुई। तो आप यहाँ हम देख सकते हैं यहाँ आसानी से कि जो हम हम इंडियन कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं, भारतीय परिप्रेक्ष्य में, तो हम जो घड़ी हमारे हम जो डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं उसमें एक से लेकर बारह तक की संख्याएं दर्शाई गई होती हैं। और अगर हम यहाँ चित्र में हम स्पष्ट रूप से देख सकते हैं, अगर हम बारह से एक की बीच की बात करें तो यहाँ पर कुल मिला के पाँच डिवीज़न्स होते हैं, पाँच खाने होते हैं, एक दो तीन चार और पाँच, ये पाँच खाने। तो किन्हीं भी दो संख्याओं के बीच में पाँच खाने होते हैं और कुल मिला के बारह संख्याएँ होती हैं, तो ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, कुल हमारे पास साठ खाने होते हैं। तो मिनट की सुई जो है, जब मान लीजिए वो बारह पे है अभी, अगर वह चलती है पहले खाने से दूसरे खाने की तरफ आ जाती है, तो इसे कहते हैं कि मिनट की सुई ने एक मिनट का समय पूरा कर लिया है। तो इसी तरीके से जब मिनट की सुई पूरा आपका एक चक्कर लगा लेती है, बारह से घूमकर फिर बारह से चलकर फिर बारह पे आ जाती है, तो क्या होता है कि एक घंटे का समय हम मान लेते हैं कि समय पूरा हो गया है। उसी दौरान क्या होता है कि आपकी जो घंटे की सुई है, मान लीजिए अगर वो प्रारंभिक स्थिति में दोनों सुइयां हमारी बारह पर हैं, घंटे की सुई भी बारह पर है और मिनट की सुई भी बारह पर है, तो मिनट की सुई जो है बारह से चल के बारह तक घूम के आएगी, तो उसने एक चक्कर पूरा कर दिया है पूरा। तो कुल मिला के उसने खानों के हिसाब से अगर हम बात करें तो उसने साठ खानों को ट्रैवल किया है, साठ खाने उसने कुल ट्रैवल किए हैं। साठ खाने का मतलब हो गया आपका कि उसने साठ मिनट की दूरी तय की है।
तो 60 मिनट की दूरी जो है हमारी मिनट हैंड ने तय की है। इसके साथ साथ क्या हो जाएगा, जो आपकी घंटे की सुई है वह क्या करती है, 12 से लेकर वह पहुंचेगी एक पर पहुंचेगी। तो 12 से घंटे की सुई जो है 12 से पहुंचेगी एक पर। तो अगर हम, चूँकि देखिए हमें यहाँ पर कुछ ना कुछ हम बेस लेना है, कोई आधार लेना है, तो हम यहाँ पर जो हमारी गणनाएँ होंगी वह एक खाना बराबर होगा, वह एक मिनट के आधार पर हम क्या करेंगे, हम अपनी गणनाएँ गणनाओं को करेंगे। तो हम ये कह सकते हैं कि जब मिनट वाली सुई जो है एक चक्कर में, एक चक्कर में जब वह क्या करती है, मिनट की सुई आपके 60 मिनट चलती है, 60 मिनट चलती है, तो घंटे की सुई जो है, घंटे की सुई, घंटे की सुई जो है उतने ही समय में क्या करेगी, वह पाँच मिनट की दूरी तय करेगी, वह पाँच मिनट की दूरी तय करेगी। तो यहाँ हम देख सकते हैं, अगर हम खानों के हिसाब से बात कर रहे हैं, हम केवल हमें एक आधार लेना है तो हम चाहे घंटे को ले सकते हैं या मिनट को ले सकते हैं, पर मिनट को आधार लेना क्या होता है, ज़्यादा कन्वीनियंट होता है, ज़्यादा सुविधाजनक होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि जब मिनट की सुई, इसको मैं क्लियर कर दे रहा हूँ, इससे क्या होगा, हमें फिर इस इन चीज़ों को समझते हैं हम और अच्छे तरीके से। तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट ये है कि जब मिनट की सुई एक चक्कर लगाएगी पूरा तो वह 60 मिनट की दूरी तय करेगी, और जब घंटे की सुई है, मान लीजिए वो प्रारंभिक स्थिति में 12 पर ही है, तो उस दौरान जब मिनट की सुई जो है एक चक्कर पूरा लगा लेती है तो वह 60 मिनट ट्रेवल करती है, और घंटे की सुई जो है 12 से 1 पर आ जाएगी। तो इसको हम मान लेते हैं कि ये 5 मिनट की दूरी तय करती है। हालांकि जो घंटे की सुई द्वारा दिखाया दर्शाया गया समय होता है वह एक घंटा होता है, पर हम आधार के रूप में मान लेते हैं कि हम मिनट को हमने आधार मान लिया है और उसी के आधार पे हम गणनाएं करेंगे। तो इसके आधार पे आगे बढ़ते हैं। देखिए अब यहाँ से निष्कर्ष क्या निकलता है। निष्कर्ष ये निकलता है कि मिनट वाली जो सुई है घंटे वाली सुई से 60 में से अगर हम 5 माइनस करते हैं तो 55 मिनट की दूरी ज़्यादा तय करती है 60 मिनट में। इस चीज़ को आ, समझने की आवश्यकता है। आ, नियम यह है, कंक्लूजन ये है कि जब मिनट वाली सुई जो है 60 मिनट की दूरी तय करती है एक चक्कर में, उसी दौरान क्या करता है, घंटे वाली सुई जो है 5 मिनट की दूरी तय करता है। हम क्योंकि हमने आधार क्या माना है, आधार माना है हमने कि एक मिनट, एक खाना जो है वह एक मिनट के बराबर है, इसको हमने आधार माना है और इसी आधार को हम लेके चलेंगे जिसके आधार पर हम गणनाएं करेंगे।
तो जब मिनट वाली सुई 60 मिनट चल रही है तो घंटे वाली सुई जो है 5 मिनट चल रही है। तो इसका मतलब है कि अगर हम इन दोनों को माइनस कर देते हैं तो इसका मतलब है मिनट वाली सुई जो है घंटे वाली सुई से 55 मिनट ज़्यादा तय कर रहा है कितने समय में, 60 मिनट में। तो इसके आधार पे अगर हम निष्कर्ष निकालें तो निष्कर्ष ये निकलता है कि मिनट की सुई जो है वो घंटे की सुई से एक मिनट की दूरी ज़्यादा तय करेगी कितने समय में, साठ बट्टे पचपन। इसको हल कर लिया हमने, जैसे पाँच से अगर हम दोनों को कैंसिल कर देते हैं तो बारह बट्टे पाँच मिनट बचता है। यहाँ पर इसको समझने की ज़रूरत है कि <clears throat> ये है क्या। देखिए यह जो है एकाकी विधि से किया गया है, ये गणना जो है यूनिटरी मेथड इसे कहते हैं। यह क्या दर्शाता है कि जब मिनट वाली सुई जो है पचपन मिनट ज़्यादा चलती है घंटे वाली सुई से कितने समय में, साठ मिनट में। इसको फिर से समझने की ज़रूरत है कि जब मिनट वाली मिनट वाली सुई जो है पचपन मिनट ज़्यादा चलती है कितने समय में, जब वो साठ मिनट का चक्कर लगाती है। तो अगर हम एक मिनट वो ज़्यादा चलेगी तो कितने समय में चलेगी वो, इससे क्या करेंगे हम सा, साठ को पचपन से भाग दे देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से यह निष्कर्ष निकला है। तो इसको मैं फिर, फिर से ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आगे हमारे काम आने वाली है कि मिनट की सुई घंटे की सुई से एक मिनट की दूरी ज़्यादा तय करती है कितने समय में, इतने समय में, बारह बट्टे पाँच। ये जो हमारा साठ बट्टे पचपन आ रहा था इसको हम हल कर देते हैं। जैसे पाँच से अगर हम भाग दे देंगे तो बारह पंचे साठ, ये बारह बार कट जाएगा और ये ग्यारह बार कट जाएगा। तो <clears throat> निष्कर्ष ये है कि मिनट की सुई जो है घंटे की सुई से एक मिनट ज़्यादा चलती है बारह बट्टे ग्यारह मिनट में। तो इसको हमें याद रखेंगे और ये हमारे आगे काम आने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके आधार पे हमारी जो सुइयां हैं उनकी प्रवृत्ति क्या होती है, सुइयों की प्रवृत्ति को हम समझ सकते हैं यहाँ पर। देखिए एक जब क्या करती हैं, घंटे की सुई और मिनट की सुई आपस में एक चक्कर लगाती हैं। जब मिनट की सुई एक पूरा चक्कर लगाती है तो उस दौरान जो है घंटे की सुई भी जो है वह कुछ ना कुछ मूव करती है, एक खाने से दूसरे खाने पे आ जाती है, एक संख्या से दूसरी संख्या पे आ जाती है। तो इस दौरान होता है क्या है, इस दौरान जो है वह एक बार आपस में मिलती है, मतलब दोनों सुइयां जो हैं एक बार एक दूसरे से मिल के जाएंगी, क्रॉस करेंगी। दूसरा क्या होता है कि एक बार एक दूसरे की विपरीत दिशा में होती हैं। तो यहाँ मिलने की स्थिति अगर हम बात करें तो जैसे मान लीजिए यहाँ पर है आपका, आ, मैं इसको आ, फिर से ज़रा यहाँ मार्क कर रहा हूँ।
आ, मिनट वाली जो सुई है अगर ये किसी संख्या पर है, जैसे घंटे वाली सुई और मिनट वाली सुई, जैसे मिनट वाली सुई यहाँ पर है, घंटे वाली सुई यहाँ पर है, मिनट वाली सुई यहाँ पर है आपकी, इस तरीके से। तो इसमें क्या होता है, जब मिनट वाली सुई पूरा एक चक्कर लगाएगी तो उस दौरान जो है घंटे वाली सुई लगभग लगभग यहाँ पहुँची होगी, तो मिनट वाली सुई जो है एक चक्कर लगाने में अपनी पूर्व स्थिति में पहुँचने से पहले घंटे वाली सुई को एक बार जरूर काटेगी। तो उस स्थिति में क्या होता है, घंटे वाली सुई अगर ये है तो मिनट वाली सुई उसको एक बार क्या होता है इस स्थिति में पहुँच जाती है, मतलब दोनों एक दूसरे से मिलती हैं। तो दूसरा बिंदु है कि एक दूसरे के विपरीत दिशा में होती है। तो एक स्थिति ऐसी आती है कि घंटे वाली सुई मान लीजिए इस स्थिति में है तो मिनट वाली जो सुई है वो है क्या होगी, इस स्थिति में होगी, एक दूसरे के विपरीत दिशा में होंगी, 180 डिग्री का कोण बनाएंगी। तो ये दूसरी स्थिति होती है। तीसरा है आपका दो बार एक दूसरे से समकोण बनाती हैं एक चक्कर में, जो है इसको हम और समझते हैं। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर है अभी घंटे की सुई मान लीजिए बारह पर है, तो जब ये मूव करना शुरू करती है तो एक स्थिति ऐसी आएगी कि जो है आपका एक स्थिति ऐसी आएगी जब मिनट की सुई जो है वह घंटे की सुई से 90 डिग्री का कोण बना रही होगी इस तरीके से। और दूसरी स्थिति ये आएगी, मान लीजिए फिर जो है घंटे की सुई यहाँ पहुँच गई, फिर उसके बाद क्या होगा, मिनट की सुई लगभग इधर होगी, तो दो बार क्या होता है एक दूसरे से 90 डिग्री का कोण बनाती। तो, तो ये तो रही आपकी सुइयों की प्रवृत्ति। इस तरीके से सुइयाँ जो है एक चक्कर में जो है बिहेव करती हैं। अब चलिए एक प्रश्न देखते हैं हम। उदाहरण है कि चार से पाँच के बीच घंटे और मिनट की सुइयां कब आपस में मिलेंगी। तो ये हमें विकल्प दे रखे हैं कि चार बजकर बीस मिनट बीस सही नौ बट्टे ग्यारह मिनट पर या चार बजकर इक्कीस सही नौ बट्टे ग्यारह मिनट पर, इस तरीके से हमें यह विकल्प हमें दे रखे हैं और इनको हमें क्या करना है, हल करना है। तो इसके बाद देखते हैं चलिए इसके हल को। तो आ, ये आ, हम जो है घड़ी हमें प्रश्न दे रखा है कि चार और पाँच के बीच में घंटे और मिनट की सुइयां कब आपस में मिलेंगी। तो देखिए चार और पाँच के बीच में, तो चार बजे लगभग लगभग मान लीजिए हैं कि घंटे की सुई आपकी यहाँ पर है, और जब घंटे की सुई चार पर होगी तो मिनट की सुई जो है आपकी वह होगी सीधे आपके बारह पर, बारह पर होगी। अब क्या होगा, जब मिनट की सुई आपकी चक्का लगाना शुरू करेगी तो घंटे की सुई भी थोड़ा सा आगे बढ़ेगी और वह देखिए कब आपको यहाँ आके यहाँ कब मिलेगी। तो यहाँ पर प्रारंभिक स्थिति अगर हम देखें तो घंटे की सुई है चार और पाँच के बीच में, घंटे की सुई है चार पर और मिनट की सुई उस समय होगी बारह पर।
अब या ये इनकी प्रारंभिक स्थिति है, घंटे की सुई की प्रारंभिक स्थिति है चार बजे चार पर और आ, मिनट की सुई की प्रारंभिक स्थिति है बारह पर। अब ये चार से पाँच के बीच में जब ट्रैवल करेंगे, ये घंटे की सुई चार से पाँच के बीच में ट्रैवल करेगी और मिनट की सुई पूरा एक चक्का लगाएगी, पूरा एक चक्का लगाएगी, तो वह क्या होगा, आपस में किस समय मिलेंगे ये हमने देखना। तो जाहिर सी बात है मिनट की जो सुई है वह क्या होती है, घंटे की सुई से ज़्यादा तेज़ चलती है। तो मिनट की सुई जाहिर सी बात है घंटे की सुई को कहीं ना कहीं बीच में मिलेगी ही मिलेगी। तो अब उसकी गणना कैसे होगी, देखिए प्रारंभिक स्थिति की अगर हम बात करें तो आ, मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। देखिए हमारी प्रारंभिक स्थिति जो है वह क्या है कि घंटे की जो सुई है वो आपकी क्या है, चार पर है और मिनट की सुई आपकी बारह पर है। तो देखिए प्रारंभिक स्थिति की अगर हम बात करें तो दोनों सुइयों के बीच में कुल कितना अंतर है, कितने मिनट का अंतर है। देखिए बारह से लेकर चार तक कुल आपके खाने हैं, आपके बीस खाने हैं कुल, छोटे छोटे जो खाने हैं ये एक दो तीन चार पाँच, इस तरीके से कुल बीस खाने हैं। तो इसका मतलब है दोनों सुइयों के बीच में जो है बीस मिनट का अंतर है। तो हम यहाँ मान लेते हैं कि दोनों सुइयाँ एक्स चार के निशान से एक्स मिनट की दूरी पर मिलती हैं, मान लेते हैं हम, हमने ये मान लिया। तो घंटे की सुई द्वारा तय की गई दूरी हमने मान लिया कि एक्स मिनट। मान लेते हैं कि जब मिनट की सुई आपकी चलना शुरू करेगी और घंटे की सुई उस दौरान जो है एक्स मिनट की दूरी तय कर लेगी। देखिए हमने पहले ही आ, हमने बात की थी कि हम जो इसमें दूरी की गणना करेंगे वह मिनटों के आधार पे करेंगे। तो हम मान लेते हैं कि जो घंटे की सुई है वह क्या करेगी, एक्स मिनट चलती है। हमें यहाँ पर घंटे में नहीं लेके चलना है तो मिनट में ही लेके चलना है। तो मान लेते हैं हम कि वह क्या कर रही है, घंटे की सुई जो है वह एक्स मिनट तय कर लेती है। तो इस दौरान जब मिनट की सुई घंटे की सुई को मिलेगी तो मिनट की सुई द्वारा तय की गई दूरी कितनी होगी, एक तो ये 20 मिनट का जो गैप है दोनों का शुरू में प्रारंभिक, वो तो उसने कवर करना ही करना है, साथ में जो घंटे द्वारा एक्स दूरी और एक्स मिनट की दूरी और चल ली गई है तो इतनी दूरी उससे चलनी पड़ेगी मिनट की सुई को, तब जाके वह उसको क्रॉस कर पाएगी या एक दूसरे से मिल पाएंगे। तो मिनट की सुई द्वारा घंटे की सुई की अपेक्षा चली गई अधिक दूरी कितनी होगी, तो हम यहाँ दोनों दोनों दूरियों को अगर हम घटा देते हैं तो आ, ये है आपका मिनट की सुई द्वारा चली गई दूरी और यह है घंटे की सुई द्वारा चली गई दूरी। तो इसका मतलब है कुल मिला के कि मिनट की सुई को 20 मिनट का जो अंतराल है वह क्या करना है, पूरा करना है। तो 20 मिनट उसने ज़्यादा चलना है। तो अब आगे देखते हैं, देखिए मिनट की सुई घंटे की सुई की अपेक्षा एक मिनट की दूरी तय करती है। हमने देखिए पीछे अभी डिस्कस किया था कि बारह बट्टा ग्यारह मिनट में एक मिनट की दूरी वह ज़्यादा तय करेगी। अब उसने कुल मिनट की सुई ने दूरी तय करनी है, बीस मिनट की अधिक दूरी तय करनी है। तो इसका मतलब है कि हम क्या करेंगे, दोनों को गुणा कर देंगे।
तो एक मिनट की दूरी अधिक तय करने में घंटे मिनट की सुई को लगता है समय बारह बट्टे दस मिनट, बारह बट्टे ग्यारह मिनट का। इतना समय ज़्यादा लगता है मिनट की सुई को घंटे की सुई से एक मिनट ज़्यादा ट्रेवल करने में। तो अब यहाँ अगर हम 20 मिनट की बात करें तो 20 मिनट की अगर दूरी तय करनी है तो इसको हम क्या करेंगे, 20 से गुणा कर देंगे सीधे सीधे। तो इसको हल कर लेंगे हम, बारह दूनी चौबीस, ये दो सौ चालीस बटे ग्यारह हो गया। इसको हम अगर मिश्रित भिन्न में बदल लेंगे ग्यारह से भाग दे के, तो वह क्या हो जाएगा, इक्कीस सही नौ बटे ग्यारह मिनट हो जाएगा। ये गणना जो है सामान्य गणना है जिसको हम आसानी से कर सकते हैं चौ दो सौ चालीस को ग्यारह से भाग देके। तो भाग देना आसान है काफ़ी। ग्यारह से हम भाग देंगे, देखिए ग्यारह दूनी बाईस हो गया, यह दो बार हो जाएगा, चला जाएगा, यहाँ पर फिर घटाएंगे आपका दो, बीस बचा, फिर ग्यारह कम ग्यारह, एक बार ये जो है, एक बार मैं इसको दिखाता हूँ, एक बार जो है फिर यह भाग चला जाएगा, तो ये हो गया आपका, यहाँ घटाएंगे आपका नौ बचेगा, तो नौ यहाँ शेष हो गया। तो जो शेष राशि होती है वो यहाँ पर आ जाती है। इसका मतलब है कि नौ को अभी हमने ग्यारह से और भाग करना है, तो इक्कीस बार पूरा पूरा जो भाग चला जाता है उसे आगे लिख लें, तो इक्कीस सही नौ बट्टे ग्यारह मिनट की के समय अंतराल के बाद वह क्या है, दोनों <clears throat> सुइयाँ आपस में मिलेंगी। तो देखिए हमारा जो समय था वो कितना था कि चार बजे, चार से पाँच के बीच में हमने घंटे और मिनट की सुइयाँ कब मिलेंगी। तो चार से पाँच के बीच में देखिए चार बजे तो घंटे की सुई आपकी है ही यहाँ पर, ठीक है, और मिनट की सुई जो है इतनी दूरी जब तय कर लेगी, इक्कीस सही नौ बट्टे ग्यारह मिनट की दूरी जब ज़्यादा तय कर लेगी तब वो मिलेंगी। तो इसका मतलब है कुल मिला के दोनों सुइयाँ चार बजकर इक्कीस सही नौ बट्टे ग्यारह मिनट पर मिलेंगी एक दूसरे को। तो ये हमारा विकल्प आ गया। तो हमारा जो सही विकल्प है वह हो गया आपका बी विकल्प हमारा सही हो गया। तो इस तरीके से इस तरह की गणना की जाती है। चलिए एक और उदाहरण देखते हैं हम। आ, अगला उदाहरण है इसी इसी तरह से संबंधित है। आ, चार और पाँच बजे के बीच घंटे और मिनट की सुइयां कब एक दूसरे के विपरीत होंगी। अब यहाँ पर बिल्कुल जो है आपकी रिवर्स कंडीशन है हमारे पास, विकल्प हमारे पास दे रखे हैं, इसको गण हमें जांचना है। तो देखिए इसको भी समझते हैं। देखिए प्रारंभिक स्थिति क्या होगी, चार और पाँच के बीच में हमने देखना है। तो प्रारंभ में जो घंटे की सुई है वह चार पे होगी और मिनट की सुई जो है वह बारह पर होगी। तो जब आ, मिनट की सुई आगे बढ़ना शुरू करेगी तो उसी के साथ साथ क्या होगा, घंटे की सुई भी आगे बढ़ना शुरू करेगी। तो अब इस स्थिति में क्या होगा, देखिए अभी जो प्रारंभिक जो गैप है दोनों में, जो प्रारंभिक अंतर है वह कितने समय का है, बीस मिनटों का है।
बीस मिनटों का जो है अंतराल है दोनों में अभी। अब क्या होगा, जब यह मिनट की जो सुई है वह घूमते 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 क्या होगा, इस तरह के हम मोटा मोटा ये मान ले रहे हैं कि इस स्थिति में जब आ जाएगी तब वह एक दूसरे के विपरीत होंगी। अब क्या है, लगभग लगभग एक सौ, एक सौ अस्सी डिग्री का यह कोण बनाएंगे निश्चित रूप से, तब वह क्या होंगी, एक दूसरे के विपरीत होंगी। तो इस दौरान जब मिनट की सुई जो है आपकी बारह से चलकर लगभग दस और ग्यारह के बीच में कहीं पर होगी, उस स्थिति में क्या होगा, घंटे की सुई भी थोड़ा सा आगे बढ़ चुकी होगी। पर ये एक मोटे मोटे अनुमान के लिए कि हमें ये स्थिति देखनी है कि कुल मिला के जो है आपका घंटे की सुई और मिनट की सुई में इतना एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बन जाएगा, तो वह क्या हो जाएंगी, एक दूसरे के विपरीत हो जाएंगी। तो इसके हल को देखते हैं। सुइयां जब एक दूसरे के विपरीत होती हैं तब इनके बीच तीस मिनट की दूरी होती है। जैसे हमने बात की, अभी हमने कोण में बात की थी कि एक सौ अस्सी डिग्री का कोण होना चाहिए, तो अगर हम इसको यहाँ पर बात कर रहे हैं, मैं इसको क्लियर कर देता हूँ तो हमें समझने में थोड़ी सी और अच्छी आसानी हो जाएगी। और स्थिति यह है कि हमने देखना है कि जो है सुइयां आपकी वहाँ क्या है, विपरीत दिशा में कब होंगी। देखिए मान लेते हैं चार से थोड़ा सा आगे आपकी घंटे की सुई चल चुकी है और मिनट की सुई जब इस स्थिति में होगी, देखिए तो अगर हम यहाँ पर इनकी गणना करें खानों की, अगर मिनटों के हिसाब से अगर हम दूरी की गणना करें तो चार से पाँच के बीच में देखिए आपके पाँच मिनट हैं, फिर ये पाँच मिनट और हो गए, दस मिनट हो गए, पंद्रह मिनट हो गए, ये बीस मिनट हो गए, ये पच्चीस मिनट हो गए और ये तीस मिनट हो गए। तो चाहे हम एक सौ अस्सी डिग्री के कोण की बात कर लें या फिर हम कह दें मिनटों के हिसाब से हम गणना कर रहे हैं तो हम कह सकते हैं, या फिर तीस मिनट का दोनों में अंतराल हो तो वह क्या होगा, एक दूसरे के विपरीत होंगी। अब प्रारंभिक स्थिति क्या है, प्रारंभिक स्थिति क्या है इनकी, बीस मिनट का अंतर इनमें पहले से ही है और तीस मिनट का अंतर और हो तो कुल मिला के जो है अतः दोनों सुइयां एक दूसरे के विपरीत तब होंगी जब मिनट की सुई घंटे की आ, सुई से तीस मिनट आगे निकल जाए, अर्थात बीस धन तीस, अर्थात पचास मिनट की दूरी अधिक तय करनी है। अब मिनट के आ, मिनट हैंड ने मिनट हैंड ने क्या करना है, इतनी दूरी ज़्यादा तय करनी है। तो आ, अब फिर वही साधारण सी गणना हो जाएगी कि मिनट की सुई 50 मिनट की दूरी अधिक तय करने में लगा समय। जैसे अभी हमने बात की थी कि एक मिनट की दूरी अधिक तय करने में समय लगता है कितना, मिनट बारह बटे ग्यारह मिनट का समय लगता है मिनट हैंड को। और अगर 50 मिनट की दूरी उसे तय करनी है तो हम क्या करेंगे, दोनों को गुणा कर देंगे। तो इसको हम बारह बटे पच ग्यारह को हम पचास से गुणा कर देंगे तो इसको गुणा करके आ जाएगा छः सौ बटे ग्यारह मिनट। तो इतने मिनट जब वो ज़्यादा ट्रैवल करेगा, मिनट की हैंड, मिनट हैंड जो है, मिनट की सुई इतनी दूरी ज़्यादा तय कर लेगी तो वह क्या होगा, आ, घंटे की सुई के जस्ट विपरीत दिशा में होगा। तो इसको हल कर लेंगे आप तो यह आ जाएगा आपका चौवन सही छः बटे ग्यारह मिनट आ जाएगा। वही साधारण सा भाग है, उसके आधार पर हम इसको कर सकते हैं। तो इस तरीके से अब मिनट की सुई को इतना समय जब वो चल लेगी तब क्या होगी, चार के विपरीत होगी। तो कुल समय कितना होगा, प्रारंभ हुआ है चार से, तो चार में इतना समय आपका जुड़ जाएगा। तो उस समय क्या होगा आपका, मिनट का सुई, मिनट की सुई और घंटे की सुई आपकी विपरीत दिशाओं में होगी। तो इस आधार पे जो है आपका सही विकल्प हो जाएगा आपका सी हो जाएगा आपका सही विकल्प, चार बजकर चौवन सही छः बटे ग्यारह मिनट पर। तो इस तरीके से देखिए हमने दोनों स्थितियों को देख लिया, जब सुइयां एक दूसरे से मिलती हैं वाली स्थिति देख लिया हमने, और जब सुइयां एक दूसरे के विपरीत होती हैं उस स्थिति को भी हमने देख लिया यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी तरह का एक और प्रश्न है। अब ये थोड़ा सा माइन्यूट सा अंतर है, थोड़ा सा हल्का सा अंतर है दोनों में। अब हमारी जो हमें समय अंतराल दे रखा है वह आठ और नौ बजे के बीच घड़ी की दोनों सुइयां कब मिलेंगी, ये हमने ज्ञात करना है। तो इसको भी हम देख लेते हैं कि देखिए आठ और नौ बजे के बीच के अगर हम प्रारंभिक समय की बात करें तो घंटे की सुई आठ पर होगी और मिनट की सुई जो है आपकी बारह पर होगी प्रारंभिक स्थिति में। तो इसने क्या करना है, अब इतना समय अंतराल उसने क्या करना है, यहाँ पर इतना समय अंतराल पूरा करना है। तो ये समय अंतराल हम देख लेते हैं कितना है। तो ये आपका समय है, ये चालीस मिनटों का अंतर है। तो मिनट की सुई में और घंटे की सुई में जो अंतर है आपका वो चालीस मिनट का है। तो इसका मतलब है कि जब मिनट की सुई जो है चालीस मिनट के अंतराल को पूरा कर लेगी तो वह क्या होंगी, दोनों सुइयां आपस में मिल जाएंगी। ये स्थिति हमने इसलिए लिया है क्योंकि अभी हमने क्या किया था, चार और पाँच के बीच के समय अंतराल को देखा था। तो यहाँ पर स्थिति थोड़ी सी अलग थी, यहाँ पर क्या है, समय अंतराल हमारा ज़्यादा है। तो ये 40 मिनट का समय अंतराल, तो 40 मिनट का समय जब वो अधिक चल लेगी तो वह क्या होगा, आपस में मिल जाएंगे। तो यहाँ पर सीधे हम देख सकते हैं, बाकी सारी चीज़ें समान रहेंगी कि 40 मिनट की अधिक दूरी तय करने में लगा समय, सीधे सीधे हम क्या करेंगे, बारह बट्टे ग्यारह को 40 से हम गुणा कर देंगे, तो उसके आधार पर कुल मिला के जो हल आ जाएगा आपका तैंतालीस सही सात बट्टे ग्यारह मिनट पर। तो इसका मतलब है कि आठ बजकर तैंतालीस सही सात बटके सात बट्टे ग्यारह मिनट पर घंटे पर जो है मिनट, घंटे और मिनट की सुइयां आपस में मिलेंगी। तो ये थोड़ा सा समय अंतराल की वजह से हमने क्या किया, इस उदाहरण को लिया था कि समय अंतराल जब ज़्यादा हो तब क्या होगा, सारी सामान्य चीज़ें बाकी सारी वही रहेंगी। और अब देखिए अब ये दूसरी स्थिति है, तो यहाँ पर थोड़ा सा अंतर है और यहाँ पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। प्रश्न है हमारा, आठ से नौ बजे के बीच घंटे और मिनट की सुइयां एक दूसरे के विपरीत कब होंगी। अब ये प्रश्न साधारण सा लग सकता है, परंतु इसमें थोड़ा सा अंतर है और वो अंतर क्या है उस पर हम बात करते हैं। देखिए प्रारंभिक स्थिति में क्या होगा, आठ और नौ के बीच में हमने समय को देखना है, तो घंटे की जो सुई है वह आपकी आठ पर होगी और मिनट की जो सुई है वह आपकी क्या होगी, बारह पर होगी। अब यहाँ पर हमने देखना है कि विपरीत दिशाओं में कब होगी। तो देखिए जब यहाँ से मिनट की सुई आगे बढ़ना शुरू करेगी तो घंटे की सुई भी कुछ ना कुछ थोड़ा सा आगे बढ़ चुकी होगी। मान लेते हैं कि घंटे की सुई कुछ समय बाद जो है वो यहाँ पर पहुँच जाती है, तो मिनट की सुई जो है अब इसकी विपरीत दिशा में चाहिए हम हमें, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर विपरीत दिशा में चाहिए तो इतना ही समय उसने पूरा करना है मात्र। तो यहाँ पर थोड़ा सा ही अंतराल उसने पूरा करना है। पी, पीछे के प्रश्नों की तरह अब अंतराल ज़्यादा नहीं है। तो अब देखिए इसको समझते हैं। जब दोनों सुइयों के बीच 30 मिनट की दूरी होगी, वही 30 मिनट की दूरी होगी। देखिए जब इस स्थिति में डॉटेड टूटी हुई रेखा समझो मैंने घंटे की स्थिति दिखा रखी है और दूसरी आपकी मिनट की सुई है, तो यहाँ पर फिर वही 30 मिनट का अंतराल आएगा। देखिए हम यहाँ से शुरू कर सकते हैं तो पाँच खाने इधर हो जाएंगे, फिर ऐसे दस। अगर हम आठ से गणना कर लेते हैं मान लीजिए, तो पाँच ये हुए, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, लगभग लगभग इस दिशा में। तो कुल मिला के जो है इतना अंतराल होगा आपका, तो तीस मिनट का अंतराल होना चाहिए। और आठ बजे दोनों सुइयों के बीच जो है चालीस मिनट का अंतर पहले से ही होता है। देखिए हम इस पर देख सकते हैं प्रारंभिक स्थिति में जब आठ बजे घंटे की सुई जो है आठ पर होगी और मिनट की सुई जो है आपकी बारह पर होगी, तो उस स्थिति में क्या है बीस, देखिए चालीस मिनट का अंतर तो उसमें पहले से ही है। तो अगर यह क्या करें, मिनट की सुई जो है दस मिनट का अंतराल केवल पूरा कर लें, तो विपरीत के लिए तीस मिनट का अंतर होना चाहिए। अतः यदि मिनट की सुई दस मिनट की अधिक दूरी तय करे तो दोनों के बीच तीस मिनट का अंतर हो जाएगा और वो एक दूसरे के विपरीत आ जाएंगे। तो यहाँ पर हमने क्या करना है, केवल और केवल दस मिनट के अंतराल का आ, की दूरी जो है तय करने में लगा समय हमें ज्ञात करना है। तो इसको जो है एक मिनट में आ, मिनट एक मिनट की दूरी को तय करने में लगा समय आ, मिनट की सुई द्वारा घंटे की अपेक्षा वह क्या होता है, बारह बट्टे ग्यारह होता है। तो अब हमें दस मिनट का क्या करना है, तो दस और हम बारह को गुणा कर देंगे, तो उसको पूरा हम हल करेंगे तो दस से ही दस बट्टे ग्यारह मिनट की दूरी मात्र चलनी है किसने, मिनट की सुई ने, जब वो घंटे की सुई के क्या विपरीत दिशा में होगी। तो समय क्या हो जाएगा इस प्रकार से आठ बजकर दस से ही दस बटे ग्यारह मिनट पर घंटे और मिनट की सुइयां जो हैं एक दूसरे के विपरीत होंगी। तो ये एक महत्वपूर्ण स्थिति थी जो हमने समझनी थी।
चलिए, तो ये है, ये तो रही बात आपकी, ये हमने चार उदाहरण देख लिए। अब बात आती है ट्रिक की, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि देखिए कई बार क्या होता है कि अगर हम मैथ्स बैकग्राउंड से अलग बैकग्राउंड के हैं तो कई बार क्या होता है कि हमने जो है समय निकालने में क्या होती है, दिक्कत आती है, इस तरह की गणना करने में दिक्कत आती है। और प्रायः क्या होता है, टेंडेंसी ये देखी जाती है कि लोग जो है इस तरह के प्रश्नों को छोड़ देते हैं, क्योंकि वहाँ समय भी महत्वपूर्ण होता है। तो यहाँ पर एक जो ट्रिक है वो हम आ, देखेंगे। ट्रिक क्या है, हमने अगर समय निकालना है तो सूत्र है हमारे पास मिनट, आ, जो भी हमें समय ज्ञात करना है कि कितने मिनट में हमें जो है कितने मिनट बाद जो है घंटे और आ, मिनट की सुइयां जो है एक दूसरे से मिलेंगी या विपरीत दिशा में रहेंगी, तो वो समय निकालने के लिए हमने क्या करना है, मिनट बराबर हो जाएगा, जो सूत्र है वह है दो बटे ग्यारह, फिर यहाँ कोष्टक के अंदर ब्रैकेट में है प्रथम घंटा, प्रथम घंटा और फिर क्या है गुणा तीस, प्रथम घंटा गुणा तीस, फिर धन और ऋण प्लस माइनस कोण जो है कोण। तो ये आपका सूत्र है जिस सूत्र का प्रयोग करके हम क्या कर सकते हैं, इन प्रश्नों को आसानी से कर सकते हैं। तो इसको आप नोट कर लेंगे और इसका अभ्यास कर लेंगे तो आप लोगों को बहुत आसानी हो जाएगी, पीछे के प्रश्नों को हल करने में भी आपको बहुत आसानी हो जाएगी। तो चलिए इस सूत्र को समझ लेते हैं। मिनट है हमें, जो हमें समय निकालना है कि कितने समय बाद जो है घंटे और मिनट की सुइयाँ आपस में मिलेंगी या विपरीत दिशा में रहेंगी। दो बट्टा ग्यारह तो सीधे सीधे संख्या हो गई। प्रथम घंटे की बात करें हम तो प्रथम घंटा क्या हुआ, जैसे अभी हमने पीछे प्रश्नों में देखा कि हमने हमने ज्ञात करना था कि चार से पाँच के बीच में जो है मिनट की सुई और घंटे की सुई कब एक दूसरे से मिलेंगी या फिर कब एक दूसरे के विपरीत दिशा में होंगी। तो समय क्या था हमारा, चार से पाँच। तो इस चार से पाँच जो हमें समय अंतराल दे रखा है, तो इसमें जो पहला घंटा हुआ वह यहाँ पर प्रथम घंटा हुआ। तो यहाँ पर हम जैसे अगर हम बात करना है चार से पाँच के बीच में, अगर हम बात करें कि चार से पाँच के बीच में जो है घंटे की सुई और मिनट की सुई कब मिलेंगी आपस में, तो यहाँ पर इसको अगर हम हल करें तो दो बट्टा ग्यारह वैसे ही रहेगा और यहाँ पर प्रथम घंटा हमारा क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा, चार गुणा तीस प्लस माइनस कोण। कोण क्या हुआ देखिए, जब दोनों कोण को हम समझ लेते हैं, यहाँ पर घंटे की सुई है मान लीजिए ये हमारे पास और मिनट की सुई है, जब वो एक दूसरे को मिलते हैं तो इस स्थिति में वो एक के ऊपर एक स्थित होते हैं, एक के ऊपर एक लाई कर रहे होते हैं वो। तो इस स्थिति में दोनों के बीच जो कोण बनता है वो कितना बनता है, जीरो बनता है, शून्य। तो यहाँ पर शून्य आ जाएगा, शून्य डिग्री।
<clears throat> इसको हम हल कर लेंगे दो बट्टे ग्यारह, यह हल कर लिया। ये भाग तो हमारा क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा क्योंकि इसका मान शून्य है। ये कितना हो गया हमारा एक सौ बीस हो गया। और इसको हल कर लेंगे अगर हम तो ये हो जाएगा आपका दो सौ चालीस बटे ग्यारह, दो सौ चालीस बटे ग्यारह। और इसको हम हल कर लेंगे तो यह क्या हो जाएगा उन्नीस सही नौ बटे ग्यारह मिनट। तो देखिए ये सूत्र का प्रयोग करके हम क्या कर सकते हैं, सीधे सीधे निकाल सकते हैं, सीधे सीधे हम इसकी गणना कर सकते हैं। अब रही दूसरी स्थिति को भी देख लेते हैं हम कि समय हमारे पास वही है, चार से पाँच के बीच की ही हम बात कर रहे हैं कि चार से पाँच के बीच में मिनट की सुई और घंटे की सुई क्या होती है, एक दूसरे के विपरीत कब होंगी। तो देखिए उस स्थिति में क्या होगा, घंटे की सुई जैसे आपकी घंटे की सुई यहाँ पर है तो मिनट की सुई जो है वह क्या होगी, इसकी विपरीत दिशा में होगी, इस दिशा में। तो उस स्थिति में दोनों के बीच कोण क्या बनता है, वह बनता है एक सौ अस्सी डिग्री का। तो अब इस दूसरी स्थिति के आधार पर अगर हम समय ज्ञात करना चाहें तो समय कितना हो जाएगा, मिनट बराबर हो जाएगा हमारा दो बट्टे ग्यारह, सूत्र वही रहेगा, और कोष्टक में क्या आ जाएगा, ब्रैकेट में प्रथम घंटा, प्रथम घंटा आपका वही चार ही है क्योंकि हम उन्हीं के बीच की बात करें, चार गुणा क्या हो जाएगा तीस हो गया, प्लस माइनस। अब यहाँ पर कोण कितना है, देखिए कोण है, हम कोण जो हमें ज्ञात करना है, कोण है यहाँ पर इस स्थिति में एक सौ अस्सी है, तो यहाँ पर कोण जो हो जाएगा हमारा आ जाएगा एक सौ अस्सी डिग्री आ जाएगा। तो एक सौ अस्सी डिग्री आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या करना है हमने, अब इसको हल कर लेना है। तो इसको हल कैसे करेंगे तो क्या हो जाएगा मान इसका, देखिए दो बट्टे ग्यारह, इन दोनों का गुणन जो प्रोडक्ट है वो कितना हो गया एक सौ बीस हो गया, प्लस माइनस वन एट्टी हो गया। तो ये प्लस माइनस कैसे करना होता है, प्लस माइनस जो है वह उस स्थिति में देखना होता है कि जो हमारा कोण कम आ रहा हो उस आधार पे देखना होता है हमने। तो जब इन दोनों का जो गुणनफल है, मतलब प्रथम घंटे और 30 मिनट का गुणनफल अगर क्या है इस कोण से कम आ रहा है तो हम योग करते हैं, अन्यथा हम क्या करते हैं अंतर लेते हैं। तो एक सौ, क्षमा कीजिएगा ये डिग्री नहीं है, ये 120 है और यहाँ पर प्लस आ जाएगा। अब हम माइनस जो साइन है उसको छोड़ देंगे, प्लस 180 डिग्री आ जाएगा। तो कैलकुलेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है ये दो बटे ग्यारह और इन दोनों का योग हो जाएगा आपका तीन सौ हो गया। तो तीन सौ गुणा दो हो गया साठ, साठ बटे ग्यारह। तो इसको अगर हम मिश्रित उसमें फलक बात कर लेंगे तो लगभग लगभग ये आएगा पाँच पचपन चार, तो यह लगभग इतना आ जाएगा आपका पचपन सही छः बटे ग्यारह मिनट आपका माना जाएगा। तो इस तरीके से देखिए हम देख सकते हैं कि सूत्र का प्रयोग करके हम क्या कर सकते हैं, दोनों ही प्रश्नों को, इस तरह के प्रश्नों को हम तुरंत निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर केवल एक चीज़ का ध्यान रखना है, सूत्र एक तो याद रखना है और दूसरा क्या करना है कि ये जो हम प्लस माइनस का हम जो साइन ले रहे हैं उसको ध्यान रखना है। उसके लिए क्या करना है, प्रथम घंटा और 30 मिनट का हमने गुणनफल देखना है। अगर यह कोण से ज़्यादा आता है तब तो हम अंतर लेते हैं, अन्यथा हम क्या करते हैं योग लेते हैं। बस इस चीज़ का ध्यान रखना, बाकी आपका प्रश्न बहुत आसानी से हल हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जो है अगला टॉपिक है हमारा, वो है सुइयों के बीच का कोण। तो सुइयों के बीच के कोण से तात्पर्य क्या हुआ, देखिए हम अगर स्थिति की बात करें, प्रारंभिक स्थिति की, तो मान लीजिए जो घंटे की सुई है वह कितनी है आपके बारह पर है और मिनट की सुई जो है आपकी वो भी बारह पर है। तो ये भी प्रारंभिक स्थिति है बिल्कुल। तो इस समय क्या होता है, दोनों ही सुइयां एक दूसरे के एक दूसरे से मिलती हैं, तो इस समय इनके बीच का कोण होता है शून्य। पर जैसे जैसे मिनट की सुई जो है आगे बढ़ती है, मिनट की सुई एक पे पहुंची मान लीजिए, फिर उसके बाद दो पे पहुंची, फिर उसके बाद तीन पे पहुंची, तो इसमें जो है वो इस तरीके से आगे पूरा मूव करती है। तो जब मिनट की सुई जो है पूरा एक चक्कर लगाती है, पूरे एक चक्कर में क्या होता है, मिनट की सुई द्वारा मिनट की सुई द्वारा जो तय किया गया समय है आपका, तय तय किया गया कोण जो है एक चक्कर में मिनट की सुई द्वारा पार किया गया या तय किया गया जो कोण है वह 360 डिग्री का होता है। तो 360 डिग्री जो है वह मूव करती है। तो अगर हम एक मिनट की बात करें तो इसमें देखिए ये जो कितने हैं साठ मिनट में, साठ मिनट में मिनट की सुई द्वारा चला गया कोण क्या उतना कितना होता है, 360 डिग्री होता है। तो अगर हम एक मिनट की बात करें तो एक मिनट में क्या होता है, इसको हम भाग दे देंगे तो 360 भागा साठ हो जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका साठ छः डिग्री आएगा। तो एक मिनट में जो मिनट का हैंड है, मिनट हैंड है, जो मिनट की सुई है वह छः डिग्री का कोण तय करती है, चलती है। तो इसी आधार पे क्या हो, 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 होगा। और यहाँ पर अगर हम घंटे की सुई की बात करें, घंटे की जो सुई है वह एक मिनट में कितनी दूरी तय करती है ये भी हम जान लेते हैं, आगे हमें काफ़ी आसानी हो जाएगी। घंटे की सुई जो है एक मिनट में जो दूरी तय करती है वह होता है आधा डिग्री।
हाफ डिग्री केवल वो क्या करती है, या पॉइंट फाइव आप कह सकते हैं, पॉइंट फाइव डिग्री जो है वो ट्रेवल करती है एक मिनट के समय में। जो घंटे की सुई द्वारा जो है, घंटे की सुई मान लीजिए अभी पाँच पर है, तो एक मिनट जब मिनट की सुई द्वारा एक मिनट का समय चला जाएगा तो उस दौरान जो है घंटे की सुई जो है वह आधा डिग्री जो है मूव करती है, पॉइंट फाइव डिग्री मूव करती है। तो इसके आधार पे हम क्या करेंगे, जो है बेसिक अपनी गणना कर लेंगे। तो यहाँ पर एक आ, समझने वाली बात है वो ये है कि मैं इसको पहले क्लियर कर दे रहा हूँ कि यहाँ पर हम इसके जो घड़ी है हमारी उसके सामान्य चीज़ों को भी हम देख लेते हैं जो हमें यहाँ पर समझने में हेल्प करेगा। और वो क्या है, देखिए जो हमारा ये पूरा जो कोण है, मिनट की सुई को ही हम आधार लेके चल देते हैं कि मिनट की सुई जब पूरा एक चक्कर लगा देती है तो वह 360 डिग्री को 360 डिग्री पूरे कर लेती है, पार करती है या चलती है कि आप कह सकते हैं। तो ये 360 डिग्री का जो कोण है इसको हम क्या करते हैं, सुविधा की दृष्टि से अगर मिनट की सुई यहाँ आती है तो यह कोण जो है आपका 90 डिग्री होता है, ये 90 डिग्री हुआ। फिर मिनट की सुई जब 3 से 6 पर आ जाएगी तो यह क्या हुआ, ये भी 90 डिग्री हुआ और कुल जो कोण हो गया प्रारंभिक स्थिति से वो हो जाएगा 180 डिग्री, 180 डिग्री। और फिर 6 से 9 पे जब मिनट की सुई पहुंच जाएगी फिर यह 90 डिग्री का कोण होता है और कुल कोण जो है प्रारंभिक स्थिति से चला हुआ कितना हो जाता है, 270 डिग्री हो जाता है। फिर 9 से जब 12 पे पहुंचेगी मिनट की सुई तो फिर यह 90 डिग्री का कोण होता है यहाँ पर 9 से 12 के बीच में, और कुल जो कोण हो जाता है वो 360 डिग्री हो जाता है। तो ये सामान्य चीज़ें हैं और इसके आधार पर हम आगे प्रश्नों को हल करेंगे। तो सुइयों के बीच के कोण से संबंधित जो उदाहरण है हमारे पास वो है कि चार बजकर चालीस मिनट पर दोनों सुइयों के बीच कितने अंश का कोण होगा, इसकी हमें गणना करनी है। तो यहाँ पर देखिए चार बजकर चालीस मिनट पर घंटे की सुई चार के निशान से कुछ आगे होगी और मिनट की सुई जो है आठ के निशान पर होगी। तो यहाँ पर इस, इस चित्र में हम उस स्थिति को देख सकते हैं कि प्रारंभिक स्थिति जब चार बज रहे होंगे ठीक, तो उस समय घंटे की सुई जो है वो चार के ठीक सामने होगी और मिनट की सुई आपकी कहाँ होगी, बारह पर रही होगी, बारह पे। उसके बाद चालीस मिनट बाद, चूँकि हमें समय निकालना है, चार बजकर चालीस मिनट पर दोनों सुइयों के बीच के कोण को हमें ज्ञात करना है। तो 40 मिनट बाद क्या होगा कि यह जो मिनट वाली आपकी सुई है वह घूम कर कहाँ पर पहुँच चुकी होगी, आपकी आठ पे पहुँच चुकी होगी। और जो घंटे वाली सुई है कि जो कि इस प्रारंभ में चार पर रही होगी वह कहाँ पहुँच जाएगी, थोड़ा सा आगे पहुँच जाएगी चार से। अब यहाँ पर गणना करनी है, देखिए चार और आठ के निशान के बीच 20 मिनट की दूरी होती है। अगर हम घंटे की सुई को चार पर ही ठीक मान लें और मिनट की सुई को आठ पर मान लें, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इन दोनों के बीच जो है वह अंतर जो है वह आपका 20 मिनट का है, क्योंकि हमें पता है कि दो संख्याओं के बीच जो है पाँच मिनट का अंतर होता है। तो पाँच, दस, पंद्रह और ये बीस, तो बीस मिनट का अंतर है। तो 20 मिनट का अंतर है, अर्थात इसको हम जो है अगर गणना करें तो 20 मिनट किसके बराबर हुए, आपके 120 डिग्री के बराबर हुए। 20 डिग्री के 20 मिनट जो है, क्योंकि एक मिनट जो है वह 6 डिग्री के बराबर होता है, तो 20 मिनट कितने हो गए, 20 गुणा 6 डिग्री बराबर 120 डिग्री यहाँ पर मान हो जाएगा। तो चार और छः आठ के बीच में ये जो अंतर है हमारा चार और आठ के बीच का, वो कितना है आपका 120 डिग्री है। परंतु इस दौरान क्या होगा कि 40 मिनट जो आपकी आ, मिनट की सुई जो है वो 12 से 8 पे पहुंच चुकी है, तो इस दौरान क्या होगा, घंटे की सुई भी जो है चार से थोड़ा सा आगे बढ़ेगी। अब हमें पता है घंटे की सुई जो है एक मिनट में वह बढ़ती है आपका आधा डिग्री, हाफ डिग्री जो है वह बढ़ जाती है। तो देखिए बी चालीस मिनट का यहाँ पर जो है समय गुजरा है, तो 40 मिनट के दौरान जो है घंटे की सुई कितना कोण जो है मूव कर जाएगी, उसके लिए हम क्या करेंगे, इनको आपस में हमने प्रोडक्ट फाइंड कर लिया, तो 40 इंटू हाफ हो जाएगा, तो दैट मीन्स 20 डिग्री। इसका मतलब है 20 डिग्री ये मूव कर चुका है। अब देखिए प्रारंभिक स्थिति अगर हम घंटे की सुई को चार पर मानते हैं और मिनट की सुई को आठ पर मानते हैं, तो उनके बीच का कोण है 120 डिग्री, परंतु इस दौरान जो है घंटे की सुई जो है 20 डिग्री आगे बढ़ चुकी है। तो जो परिणामी कोण होगा दोनों सुइयों के बीच में वह क्या हो जाएगा, 120 डिग्री में से हम क्या करेंगे, इतना 20 डिग्री जो है वह आपका घटा दिया जाएगा, तो ये आ जाएगा परिणामी आ जाएगा 100 डिग्री आ जाएगा। तो हम यहाँ देख सकते हैं कि आंसर जो है आपका वो कितना हो गया, 100 डिग्री। तो इस स्थिति में जो ये आपकी पूरी रेखा से दिखा रखा है, मैं इसको यहाँ पर हाईलाइट कर रहा हूँ, रेड कलर से डार्कन कर रहा हूँ इसे। तो चार घंटे वाली सुई और मिनट वाली सुई के बीच में जो परिणामी कोण होगा वह क्या हो जाएगा आपका 100 डिग्री हो गया। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, इसको ज्ञात कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम बीच में हम पहले ही बात कर चुके हैं कि हम ट्रिक्स की भी बात करेंगे, तो ट्रिक्स से क्या होगा, हमारी जो गणना है वह क्या हो जाएगी, आसान हो जाती है, आसान हो जाती है। तो चलिए हम इसको करते हैं, मैं इसको क्लियर कर रहा हूँ।
ताकि जो है हम ट्रिक, ट्रिक से हम क्या करते हैं इन क्वेश्चंस को, क्योंकि कई बार क्या होता है कि ट्रिक्स से हमारा एक तो समय बचता है और दूसरा क्या होता है कि हमारा जो है आ, अगर कहीं हमारी कोई आ, त्रुटि वगैरह हो रही है, कोई अगर हम मिस्टेक हो रही है तो वो भी इम्प्रोवाइज़ हो जाती है आपकी इस दौरान। तो इससे चलिए लेट्स सी। <clears throat> देखिए हम पहले ही जो है एक सूत्र पढ़ चुके हैं समय वगैरह की गणना के लिए कि मिनट बराबर जो होता है दो बटे ग्यारह गुणा ब्रैकेट में आ जाएगा आपका पहला घंटा, पहला घंटा या फिर प्रारंभिक जो आपका इनिशियल आपका टाइम हुआ, पहला घंटा गुणा multiplied by thirty plus minus जो है वह क्या होता है, कोण को हम थीटा से दिखाते हैं, थीटा ये एक लेटर होता है तो थीटा डिग्री आप इससे दिखा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मिनट जो है, मिनट की हम बात करें तो मिनट यहाँ पर क्या होगा, हमने ज्ञात करना है, कोण ज्ञात करना है, देखिए थीटा ज्ञात करना है, हमने थीटा ज्ञात करना है। तो मिनट यहाँ पर क्या होगा, देखिए बारह पर जब मिनट हैंड होगी और जब यह मूव करके किस पे आ जाती है, आठ पर पहुँच जाती है, तो ये कुल जो है फोर्टी मिनट्स आपके ट्रेवल करती है। तो यहाँ पर आ जाएगा चालीस मिनट आ जाएगा और दो बट्टे क्या हो जाएगा ग्यारह हो गया गुणा पहला घंटा। पहला घंटा देखिए इनिशियल टाइम जो है वो आपका फोर है, क्योंकि चार बजकर चालीस मिनट पे हम चालीस, चार बजकर चालीस मिनट के दौरान हम घंटे और मिनट हैंड के बीच के कोण को हम ज्ञात कर रहे हैं। तो पहला घंटा यहाँ पर चार को ही कंसिडर किया जाएगा, तो फोर इंटू थर्टी हो जाएगा plus minus theta, theta degree जो है ये हमें कैलकुलेट करना है। तो यहाँ इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, या एलेवन को हम इधर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो एलेवन इंटू फोर्टी कितना हो जाएगा, फोर फोर्टी हो जाएगा, फोर हंड्रेड फोर्टी हो गया। और ये टू से जो है ये अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा सारी वैल्यूज़ में, तो टू इंटू, अभी मैं फ़िलहाल इसको ऐसे लिख दे रहा हूँ, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं थोड़ा सा। तो फोर इंटू थर्टी हो गया वन ट्वेंटी डिग्री, वन ट्वेंटी हो गया प्लस माइनस थीटा डिग्री, ये वैल्यूज़ हो गई आपकी। अब यहाँ पर इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो फोर फोर्टी इक्वल्स टू, हमने वन ट्वेंटी में मल्टीप्लाई कर दिया तो टू फोर्टी आ गया plus minus two theta degree हो जाएगा। अब यहाँ पर टू फोर्टी को फोर फोर्टी में से हम क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, माइनस कर देंगे, equals to plus minus two theta degree हो गई वैल्यू है। तो ये हो गया आपका टू हंड्रेड हो गया, two hundred equals to plus minus two theta degree. अब टू से डिवाइड कर देंगे तो ये बचेगा आपका हंड्रेड, हंड्रेड इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, थीटा हो गया।
देखिए हंड्रेड इक्वल टू ये आपकी वैल्यू हो गई थीटा। तो थीटा डिग्री यहाँ पर प्लस माइनस में हम यहाँ पर माइनस साइन छोड़ देंगे तो थीटा की वैल्यू अल्टीमेटली कितनी हो गई, जो एंगल हो गया आपका वो 100 डिग्री हो गया। क्योंकि नेगेटिव हम नहीं वैल्यू कंसिडर करेंगे क्योंकि ये क्लॉकवाइज चल रहा है, तो यहाँ पर नेगेटिव वैल्यू हम छोड़ देते हैं, तो थीटा जो हो गया 100 डिग्री है। तो देखिए इस ट्रिक का यूज़ करके जो है हम इसको बहुत आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। जो भी आपको कन्वीनियंट लगे आप उस ट्रिक को यूज़ कर सकते हैं, उस तरीके से आप आगे बढ़ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जो आती है बात आती है वो आती है कि आपका फास्ट एंड स्लो क्लॉक्स, तेज़ और मंद घड़ियाँ। अब तेज़ और मंद घड़ियों से क्या मतलब होता है, मान लीजिए कि आपका इनिशियल टाइम जो है किसी एग्जैक्ट टाइम किसी क्लॉक में मान लीजिए फोर पी एम दिखा रहा है, और अगर दूसरे किसी घड़ी में जो टाइम है वो फोर टेन पी एम है, तो इसका मतलब है कि यह जो घड़ी है वह क्या है, फास्ट है, एक ये फास्ट है। और दूसरा क्या है, अगर एग्जैक्ट टाइम आपका फोर पी एम ही है और एक घड़ी जो है वो थ्री फिफ्टी मान लीजिए, any any time you can take, आप कोई भी समय ले सकते हैं, तो इसका मतलब है कि ये स्लो है क्योंकि वह एग्जैक्ट टाइम से क्या है पीछे चल रही है, तो ये स्लो क्लॉक्स हो गई। एक होता है फास्ट क्लॉक और एक होता है स्लो क्लॉक। तो इससे संबंधित चीज़ों को देखते हैं, प्रश्न देखते हैं हम। तो एक एग्जाम्पल है हमारे सामने कि एक घड़ी प्रत्येक तीन घंटे में बारह सेकंड आगे बढ़ जाती है, बारह सेकंड आगे बढ़ जाती है। यदि उसे रविवार को दोपहर तीन बजे सही सेट कर चालू किया गया तो मंगलवार को प्रातः दस बजे क्या समय बताएगी। तो यहाँ पर देखिए जो हमारे पास समय है वो क्या है, रविवार से शुरू हो रहा है, रविवार के दोपहर तीन बजे। तो यहाँ पर हम रविवार जैसे हम लिख लेते हैं और हमने ज्ञात करना है, ये रविवार हो गया, रविवार का समय, और हमने समय ज्ञात करना है कि मंगलवार को प्रातः दस बजे क्या समय बताएगी। तो रविवार और मंगलवार के बीच में जो हमारे दिन हो गए, तो ये सोमवार हो गया और जो है फिर उसके बाद आपका मंगलवार हो गया। तो देखिए इस स्थिति में क्या होगा, हम क्या करेंगे, पहले तो हम सोमवार की गणना कर, रविवार की गणना कर लेते हैं। रविवार को समय है दोपहर के तीन बजे से सही सेट किया गया था घड़ी को। आ, तो रविवार को अगर जो आपका समय है तीन बजे, तीन बजे से है, तो देखिए रविवार को तीन बजे से रात के बारह बजे तक, तो हमारे कितने घंटे हो गए, तो रविवार के दिन में हमारे पास हो गए ये नौ घंटे हो गए। फिर सोमवार के देखिए चौबीस घंटे हो गए। फिर मंगलवार को प्रातः दस बजे कह रहा है वो, तो क्योंकि हमें पता है जो स्टैंडर्ड टाइम है वो रात के बारह बजे से मानते हैं, तो रात के बारह बजे से मंगलवार की अगर हम बात करें तो रात के बारह बजे से दस बजे तक का समय जो है, तो यहाँ पर मंगलवार के कितने घंटे हो गए आपके, दस घंटे हो गए। तो इन सारे टाइम को अगर हम क्या कर दें, ऐड कर दें, तो ये हो जाएगा आपका Three forty three forty three hours, तो फोर्टी थ्री आवर्स हो गए यहाँ पर। तो रविवार दोपहर तीन बजे से मंगलवार प्रातः दस बजे के बीच कुल हमारे कितने घंटे हुए, फोर्टी थ्री, तैंतालीस घंटे हुए। अब चूंकि घड़ी जो है वह तीन घंटे में बारह सेकंड आगे हो जाती है, तो यहाँ पर इसको समझ लेते हैं। तीन घंटे में जो घड़ी है वह कितनी आगे हो रही है, वह बारह सेकंड आगे हो रही है, बारह सेकंड, बारह सेकंड आगे हो रही है। तो एक घंटे में हम यहाँ पर कैलकुलेट कर सकते हैं एक घंटे में कितनी आगे होगी। तो यहाँ पर यहाँ यूनिटरी मेथड का हम यूज़ करेंगे, एकाकी विधि जिसे कहते हैं, इससे हम डिवाइड कर दिया तो ये आ गया आपका फोर सेकेंड्स, तो फोर सेकेंड्स आ गया। अब हमें कितने हैं हमारे पास, कुल कितने घंटे हैं, रविवार दोपहर तीन बजे से मंगलवार प्रातः दस बजे तक हमारे पास हैं फोर्टी थ्री आवर्स, तैंतालीस घंटे हैं। तो एक घंटे में जो है वह चार सेकंड फास्ट हो रही है, तो फोर्टी थ्री आवर्स में कितनी घंटे जो है फास्ट हो जाएगी। तो फोर्टी थ्री आवर्स तैंतालीस घंटे में कितने, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये वन सेवेंटी टू सेकेंड हो गए, वन सेवेंटी टू सेकेंड। तो इसको आ, क्या करेंगे, मिनट में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, इसको साठ से हम डिवाइड कर देंगे। तो साठ से डिवाइड करने के बाद हमारे पास आ जाएगा टू मिनट्स और फिफ्टी टू सेकेंड, ये हमारे पास समय आ जाएगा। तो जो है घड़ी है हमारी दो मिनट बावन सेकंड, इतने समय में तैंतालीस घंटे में घड़ी जो है दो मिनट बावन सेकंड आगे हो जाएगी। और हमें समय बताना है कि मंगलवार को प्रातः दस बजे कितना समय होगा। तो मंगलवार को प्रातः दस बजे, दस बजे तो है ही, उसमें हम क्या करेंगे, जो बढ़ा हुआ टाइम है इसको हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। तो दस बजकर जो है आपका समय होगा वह कितना होगा, दो मिनट बावन सेकंड, दस बजकर दो मिनट बावन सेकंड का समय बता रही होगी घड़ी। तो इस तरीके से हम फास्ट और स्लो जो क्लॉक्स हैं उससे संबंधित प्रश्नों को हम कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं घड़ी की विशेषताएं क्या होती हैं। तो देखिए घड़ी जब मूव करती हैं, हम इससे पहले भी घड़ी की से संबंधित कुछ विशेषताओं पर बात कर चुके हैं। उसके बाद एक महत्वपूर्ण आपका बिंदु आता है। पहला है कि प्रत्येक घंटे में घड़ी की दोनों सुइयां एक बार आपस में मिलती हैं। जब भी एक बार मूव करती है घड़ी, जैसे मिनट की सुई जो है वो बारह बजे से मूव करके बारह बजे तक फिर वापस आ रही है और उस दौरान घंटे की सुई भी मूव करती है, तो वो दोनों घड़ियाँ होती हैं जो एक बार मिलती हैं। अब बारह घंटे की बात करें तो बारह घंटे में ग्यारह बार मिलती हैं। यहाँ पर ये थोड़ा सा फैक्ट हमने ध्यान रखना है कि बारह घंटे में जो है वो ग्यारह बार ही मिलेगी।
क्योंकि जब वह प्रारंभ करती है, अगर हम इनिशियल पोजीशन प्रारंभिक स्थिति से मान लें तो 12 बजे मान लीजिए कि आपकी घंटे की सुई 12 पर है और मिनट की सुई भी 12 पर होती है, तो वह एक बार जो है वो घट जाता है। तो कुल मिला के 12 घंटे में 11 बार मिलती है और 24 घंटे में 22 बार मिलती है, तो डबल हो गया तो 22 हो गया, 11 का 22, तो 22 बार आपस में मिलती है 24 घंटे में। इसी तरीके से दूसरा बिंदु है आपका, प्रत्येक घंटे में दोनों सुइयां केवल एक बार एक दूसरे के विपरीत आती हैं। जब मूव करती हैं निडल्स आपकी, मिनट की सुई और घंटे की सुई जब वो मूव करती हैं, घूमती हैं, एक चक्कर लगाती हैं, तो उस दौरान क्या होती है, केवल एक बार विपरीत दिशा में आती हैं। ले और इसी तरीके से 12 घंटे में 11 बार वह क्या होती हैं, मूव करती हैं, और 24 घंटे में 22 बार वो क्या करती हैं, मूव एक दूसरे के विपरीत होती हैं। अब तीसरा जो बिंदु है वह है क्या है, प्रत्येक घंटे में दोनों सुइयां दो बार एक दूसरे से समकोण बनाती हैं। अब देखिए समकोण कितनी बार बनाती हैं, दो बार बनाती है एक बार में, और 12 घंटे में दोनों सुइयां 22 बार जो है वह समकोण बनाती है एक दूसरे से, और 24 घंटे में जो है इसका डबल हो जाएगा, फिर से 44 बार बनाती हैं समकोण एक दूसरे से। तो चौथा बिंदु अगर अब हम देखें कि 24 घंटे में 44 बार एक सीध में होती हैं। अब एक सीध में होती हैं, दो तरीके से हो सकता है। पहला तरीका हो सकता है कि वह 22 बार जब एक दूसरे से मिलती हैं तब एक सीध में होती हैं, एक ही दिशा में, जैसे घंटे वाली सुई इस दिशा में, मिनट वाली भी सुई एक ही दिशा में, उसी दिशा में। तो एक बार जब वो दोनों मिलेंगी तब वो एक सीध में होंगी। और दूसरी बार क्या होता है कि जब वो 22 बार क्या होता है एक दूसरे के विपरीत होती है, घंटे वाली सुई इस तरफ है और मिनट वाली सुई जो है हमारी इस तरफ है, तो वो भी एक सीध में ही मानी जाएंगी। तो ये इनकी घड़ियों की विशेषताएं हुई और सुइयों की जो हमें ध्यान रखने पर हमें क्या होता है, पर प्रश्नों को हल करने में काफ़ी सहायता रहती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सुइयों की स्थिति में आपसी परिवर्तन, तो यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और यह थोड़ा सा चैलेंजिंग भी हो जाता है कि सुइयों की स्थिति में आपसी परिवर्तन, इससे क्या तात्पर्य है इसको हम समझ लेते हैं। देखिए घंटे की सुई हम यहाँ देख रहे हैं कि घंटे की सुई इस दिशा में इंडिकेट कर रही है, तो इस इस दिशा को हमने एच मान लिया मान लीजिए, और मिनट की जो सुई है वह क्या है, इस दिशा में इंडिकेट कर रही है, तो इसको हमने एम मान लिया है। तो सुइयों की स्थिति में परिवर्तन का मतलब है कि एम जो है वह घूम कर, मतलब मिनट हैंड जो है एम से घूमकर कहाँ पर आ जाए, एच के स्थान पे पहुंच जाए, और जो घंटे वाली सुई है वह एच से कहाँ पर आ जाए, एम पर आ जाए। तो इसे कहते हैं कि दोनों की स्थितियों में परिवर्तन आ गया। अब इस स्थिति में भी क्या होता है, दो स्पेशल कंडीशंस आ जाती हैं। पहला है जब एक दूसरे को पार ना करना पड़े, जब एक दूसरे को ये घड़ियाँ पार ना करें, सुइयाँ जो है एक दूसरे को पार ना करें। तो यहाँ पर देखिए इसी स्थिति में अगर हम बात करें कि मिनट की जो घंटे की जो सुई है जो अभी एच पर है, जब वो एम की तरफ मूव करेगी उस दौरान जो है मिनट की सुई जो है वो एम से क्या होगा, एच की दिशा में बढ़ेगी और यहाँ पर पहुँच गई। तो इस दौरान हम देखेंगे कि जब मिनट की सुई एच पर पहुंचेगी तब तक जो है घंटे की सुई आगे बढ़ चुकी होगी और वह पहुंच के कहाँ आ जाएगी आपकी, तब तक एम पर आ जाएगी।
तो इस दौरान हम देखते हैं इस स्थिति में, इस स्थिति में क्या है कि यह दोनों ही सुइयां एक दूसरे को पार नहीं कर रही हैं, एक दूसरे को क्रॉस करते हुए नहीं मूव कर रही हैं। और दूसरी स्थिति है कि जब दूसरी स्थिति जो है आपका, चलिए मैं इसको पॉइंट कर रहा हूँ, दूसरी स्थिति है जब एक दूसरे को पार करना पड़े, जब इन ये सुइयां जो है एक दूसरे को पार करें। तो चलिए इन स्थितियों से संबंधित चीज़ों को देखते हैं। जब एक दूसरे को पार ना करना पड़े तो उस स्थिति में क्या होगा, देखिए यहाँ पर हमने एक कंडीशन ले रखी है, सेम वही फिगर हम हमने फिर से लिया है। इसमें क्या होगा कि मिनट की सुई जब 60 मिनट की दूरी तय करती है तब घंटे की सुई 5 मिनट की दूरी तय करती है। देखिए यहाँ पर एक बेसिक चीज़ है जिसमें हम शुरू में ही हम डिस्कस कर चुके थे कि मिनट की सुई जो है जब एक चक्कर लगाती है, अगर वो 12 पर है और क्या है 12 से जब वो घूमकर 12 पे पहुंचती है, मतलब 60 मिनट की दूरी तय करती है, तो उस दौरान जो है घंटे की सुई जो है 12 से 1 पर मूव करती है तो 5 मिनट मूव करती है वो। तो हम बात करें अगर उनके उनकी गतियों के अनुपात की, तो मिनट और घंटे की गतियों में जो अनुपात क्या है वह साठ अनुपात पाँच हो गया। साठ अनुपात पाँच हो गया तो मिनट सुई की जो सुई है वो साठ मिनट ट्रेवल करती है और घंटे की सुई जो है वो पाँच मिनट ट्रेवल कर लिया। तो इन दोनों का हम अनुपात देख लें तो जैसे साठ भागा पाँच, अगर हम इनका अनुपात देखें तो पाँच से देखिए दोनों ही संख्याएं जो हैं वो विभाज्य हैं, डिवाइड हो जाती हैं, तो वन टाइम हो गया और ये ट्वेल्व टाइम्स डिवाइड हो गया। तो इनका जो रेशियो है वो कितना आ गया, ट्वेल्व रेशियो वन आ गया। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दोनों की गतियों में जो अनुपात है वो ट्वेल्व रेशियो वन या बारह अनुपात एक है। तो सुइयां अपनी गतियों की अनुपात में ही दूरियां तय करती हैं। तो घंटे की सुई द्वारा तय अनु दूरी कितनी होगी, एच एम। देखिए घंटे की सुई जो है वह एच से एम की तरफ मूव कर रही है, एच से एम की तरफ मूव कर रही है, और मिनट की जो सुई है वो एम से एच की तरफ जब मूव करेगी तो क्या हो जाएगा, उनकी स्थितियों में परिवर्तन आएगा। तो यहाँ हम घंटे की सुई द्वारा तय दूरी एच एम को ज्ञात कर रहे हैं। तो इसको लिए ज्ञात करते हैं। देखिए कुल दूरी जो है वह कितनी है आपकी, दोनों हम ये इस अनुपात की हम बात कर देते हैं तो इसमें क्या होता है, जो टो, टोटल वैल्यू होती है वह साठ है, क्योंकि अगर मिनट की सुई आपकी मूव करे, मिनट की सुई अगर आपकी बारह से लेकर घूमती है बारह तक आती है, या घंटे की सुई भी है अगर वो पूरा एक चक्कर लगाती है, तो अगर हम मिनट के हिसाब से बात करें तो दोनों ही साठ मिनट की दूरियां तय करते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसका टोटल जो मानेंगे हम वो क्या मानेंगे, साठ मानेंगे, साठ हो गया। अब देखिए इनका अनुपात कितना, बारह अनुपात एक है, तो नीचे क्या होता है, जो टोटल वैल्यू होती है वो ऊपर आ जाती है और नीचे जो वैल्यू रहती है वो क्या होता है, अनुपातों का योग। तो पूर्ण संपूर्ण वैल्यू भागा जो है आपका अनुपातों का योग गुणा एक, जो ये क्या है, घंटे की सुई का अनुपात है। तो ये घंटे की सुई का जो अनुपात है, तो मैं फिर से इसको दोहरा रहा हूँ। देखिए कुल जो वैल्यू है वो उसका योग रहता है, तो संपूर्ण वैल्यू डिवाइडेड बाई क्या होता है, अनुपातों का योग गुणा जिसका हम बात करते हैं उसका अनुपात। तो देखिए साठ इसको हल करेंगे तो साठ गुणा एक साठ हो गया, और यहाँ पर बारह धन एक कितना हो जाएगा, वो थर्टीन हो जाएगा, ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन हो गया। तो इसको अगर हम मिनट में कन्वर्ट कर दें तो ये आ जाएगा आपका तेरह से डिवाइड करके मिश्रित संख्या के रूप में लिखेंगे तो चार सही आठ बट्टे तेरह मिनट हो गया, four whole eight upon thirteen minutes. तो इतना मिनट। तो यहाँ पर क्या मतलब है कि प्रारंभ में दोनों सुइयों के बीच में अगर दूरी हमारी इतनी होती है, चार सही आठ बट्टे तेरह मिनट की दूरी होती है, तो दोनों सुइयाँ जो है आपस में जब स्थान परिवर्तन करेंगी तो घंटे की सुई मिनट की सुई के पीछे ही होगी। तो इसका मतलब है कि ये दोनों ही स्थितियाँ, चलिए मैं इसको क्लियर कर रहा हूँ। हम यहाँ पर अगर हम फिगर की बात करें तो जो है आपकी दोनों स्थितियाँ, मतलब मिनट की सुई और घंटे की सुई जो है वो आपस में एक दूसरे को इंटरसेक्ट कट करके नहीं जाएंगी, और वो क्या होगा, एच से एम तक जो है इस दौरान यात्रा में जो ये सुइयों की स्थिति में जो परिवर्तन है वह एच से एम के बीच में हो जाएगा। जब इनके बीच में जो अंतर है वह कितना हो, चार सही आठ बटे तेरह मिनट का अंतर हो, तब क्या करेंगे, ये एक दूसरे को पार नहीं करेंगे। अन्यथा की स्थिति देखते हैं, दूसरी स्थिति में क्या होगा, जब एक दूसरे को पार करना पड़े तो इस स्थिति में क्या होगा। देखिए यहाँ पर हमारे पास कुछ कंक्लूजन निकल के आते हैं, निष्कर्ष निकल के आते हैं। तो पहला है, घड़ी की सुइयाँ सुइयों की आपसी स्थिति में परिवर्तन तभी होगा जब उनके बीच की दूरी साठ बटे तेरह मिनट या चार सही आठ बटे तेरह मिनट के गुणक में हो, तब उनकी स्थिति में क्या होगा, परिवर्तन होगा। दूसरा निष्कर्ष हमारा यह है कि यह दूरी घंटे की सुई से दक्षिणावर्त दिशा में, मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मिनट की सुई तक मापी जाती है। तीसरा है आपका स्थिति परिवर्तन की प्रक्रिया में जब सुइयां एक दूसरे को एन बार पार करती हैं, एन बार पार करती हैं तो यह मिलकर जो है इतने मिनट की दूरी तय करती है। तो इसको थोड़ा सा अभी हम उदाहरण के रूप से भी समझेंगे। फिलहाल आप इसको याद कर सकते हैं, मेमोराइज कर सकते हैं कि जब एन बार पार करती हैं तो जो है एन प्लस वन, मतलब एक बढ़ के उसे साठ से हम गुणा कर देंगे, मिनट की दूरी तय करती है। और चौथा निष्कर्ष है, जब सुइयां जो है एक दूसरे को एन बार पार करके आपसी स्थिति में परिवर्तन कर ले और उनके बीच की दूरी N plus one into sixty upon thirteen मिनट के बराबर होती है। तो चलिए इसको उदाहरण से समझते हैं इस निष्कर्ष के आधार पर ही। तो प्रश्न है, मैंने पहले ही कहा था ये थोड़ा सा ये यह जो आपका बिंदु है यह थोड़ा सा चुनौतीपूर्ण है, तो यहाँ पर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। तो प्रश्न क्या है, महेश जब अपने घर से राम से मिलने चला तब पाँच से छः के बीच कुछ समय हो रहा था। तो समय क्या हो रहा था, पाँच से छः के बीच में कुछ समय हो रहा था। आ, जब वह वापस आया तो देखा कि आठ से नौ के बीच का समय हो रहा है और सुइयों का स्थान आपस में बदल गया है। देखिए ये हमारे लिए एक बहुत महत्वपूर्ण लाइन है कि सुइयों का स्थान जो है आपस में हमारा बदल गया है। तो यहाँ पर वही कंडीशन हमारी अप्लाई हो जाएगी जिसकी अभी हमने बात की है। तो वह किस समय घर से निकला था? तो देखिए कई बार क्या होता है, जब हमें इस तरह के प्रश्नों का अभ्यास नहीं होता तो प्रायः हम क्या करते हैं, इस तरह के प्रश्नों को हम छोड़ ही देते हैं। तो इसके विकल्प की तरफ, इसके हल की तरफ चलते हैं। तो महेश के घर से निकलते समय सुइयों की स्थिति जो है निम्न प्रकार से होगी। देखिए तो समय था पाँच से छः के बीच में, तो पाँच देखिए आपका यहाँ है, पाँच से छः के बीच में है। तो पाँच से छः के बीच में मान लिया हमने घंटे की सुई यहाँ पर है, तो मिनट की सुई मान लेते हैं हम स्थिति, स्थिति कोई भी हो सकती है या परिवर्तित भी हो सकती है, बट ये हमने एक स्थिति हमने मान ली है। तो इस स्थिति में देखिए हम क्या आ, क्या स्थिति रहेगी उसको हम देखते हैं। तो अब यहाँ पर देखिए जब घंटे की सुई पाँच और छः के बीच में यहाँ पर हो और मिनट की सुई जो है आपकी यहाँ पर हो, तो इस स्थिति में क्या होगा, इस स्थिति में जो है आपका जो मिनट और घंटे की सुइयां हैं हैं अब चूंकि उसके बाद जो है जब वह वापस आ रहा है तो वह देख रहा है कि आठ और नौ के बीच का समय हो रहा है और जो सुइयां हैं, घंटे की सुई मिनट की सुई के स्थान पे चली गई है, मतलब घंटे की सुई को आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी एच के स्थान पर है, तो घंटे की सुई जो है वो एच की जगह पर कहाँ एम के स्थान पे पहुँच गई है और मिनट की सुई जो एम के स्थान पर है वह घूम के कहाँ पर पहुँच गई है, एच के स्थान पर पहुँच गई है। तो ये एक महत्वपूर्ण चीज़ है जो समझने की है। मैं फिर से इस चीज़ को रिपीट कर रहा हूँ, जो सुइयों की प्रारंभिक स्थिति थी वह पाँच और छः के बीच में थी, उसके आधार पर हमने सुइयों को, घंटे की सुई को और मिनट की सुई को इस स्थान पर चित्र के द्वारा दर्शाई गई स्थिति के अनुसार हमने मान लिया। और जब वह पहुंच रहा है वापस घर पे तो वह देख रहा है कि समय जो है वो आठ से नौ के बीच में हुआ है। और सबसे बड़ी जो विशेष बात है वह क्या है कि सुइयों ने अपना स्थान परिवर्तन कर लिया है। तो इसी के आधार पे हम इसको क्या करेंगे, समझते हैं। चलिए देखिए अब इसके बाद क्या होगा, दोनों सुइयों के बीच की दूरी जो है, अब यहाँ पर देखिए जब यहाँ पर है आपकी सुई, जब पाँच से छः के बीच में है प्रारंभिक स्थिति, जब वह घर से निकला था और उसके बाद जब वापस पहुंचा है तो आठ और नौ के बीच में सुइयों की स्थिति है और आपस में उनका स्थान परिवर्तन हो गया। तो घंटे की सुइयां जो है जो है जब मूव करेंगी इस दौरान, इस दौरान वो जो है दो तीन चक्कर लगा लेंगी अब अब होगा क्या, जो ये आपके तीर से जो स्थान दिखाए गए हैं, तीर से जो हम ये स्थान दिखा रहे हैं, यहाँ पर जो है इस स्थिति में जब घंटे की सुई यहाँ हो और मिनट की सुई यहाँ हो, तो वह क्या करेगी, एक तो इस स्थान पर जहाँ ये तीर बना हुआ है पहला, यहाँ पर दो जो दोनों सुइयां हैं वो एक दूसरे को पार करेंगी, और दूसरी स्थिति वो यहाँ पर पार करेंगी इस तीर के स्थान पर। तो इसका मतलब है कि छः, पाँच से छः के बीच के समय से लेकर आठ से नौ के बीच के समय के दौरान जो है सुइयां जो है घड़ी की वह दो बार जो है एक दूसरे को पार करेंगी। तो इस स्थिति में जैसे अभी हमने पीछे निष्कर्ष देखा था कि एच से एम के बीच की जो दूरी हो जाएगी वह कितने मिनट की हो जाएगी, एन प्लस वन। देखिए एन क्या था, नंबर ऑफ टाइम्स जब सुइयों ने एक दूसरे को पार किया है। तो यहाँ पर क्या है, एन हमारा अभी दो बार है क्योंकि दो बार यह पार कर, करेगा, तो N plus one into sixty upon thirteen minutes हो गया। तो इसको हम एन की जगह पर हमने दो वैल्यू रख दी तो टू प्लस वन हो गया, two plus one into sixty upon thirteen. तो ये सॉल्व करके क्या आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा वन एट्टी अपॉन थर्टीन। देखिए यहाँ पर जो टू प्लस वन हो गया वो थ्री हो गया, तो थ्री इंटू सिक्सटी अपॉन क्या हो जाएगा, थर्टीन हो जाएगा। तो दैट मीन्स ये हो गया आपका one eighty upon thirteen minutes. इतने मिनट जो है इस दौरान आपके एस से एम के बीच की दूरी रहेगी। अब उसके बाद देखते हैं हम, महेश के घर से निकलते समय मिनट की सुई घंटे की सुई से इतनी मिनट आगे होगी। तो ये हमें इससे निकला है कंक्लूजन। नेक्स्ट है आपका पाँच बजे मिनट की सुई घंटे की सुई से पच्चीस मिनट पीछे होती है। पाँच मिनट, पाँच बजे जो है मिनट की सुई घंटे की सुई से कितनी पीछे होती है, वह आपकी क्या होती है, पच्चीस मिनट पीछे होती है। तो पाँच मिनट हम यहाँ पर स्थिति चित्र में से देख सकते हैं, जब जो है पाँच पर होगी जब सुई घंटे की, तो यहाँ पर देखिए, और बारह की स्थिति अगर हम इसकी तुलना करें तो यहाँ कितना हो गया, देखिए एक चैम्बर हो गया, एक खाना हो गया, दूसरा खाना, ये पाँच और ये पाँच मिनट हो गए, ये दस मिनट हो गए, ये पंद्रह मिनट हो गए, ये बीस मिनट हो गए और ये पच्चीस मिनट हो गए। तो बारह से लेकर पाँच तक जो है ये कुल कितने मिनट हो गए आपके, पच्चीस मिनट हो गए। तो मिनट की सुई अगर जब पाँच बजे होंगे, प्रारंभिक स्थिति की हम बात कर रहे हैं क्योंकि समय जब वो निकला था महेश घर से तो समय जो था वो पाँच से छः के बीच में था। तो अगर हम बिल्कुल प्रारंभिक स्थिति से बात करें तो उस समय घंटे और मिनट के बीच में कितना अंतर रहा होगा, पच्चीस मिनट का अंतर रहा होगा, पच्चीस मिनट पीछे होती है। किंतु उक्त समय पर यह एक सौ अस्सी बट्टे तेरह मिनट आगे है। यहाँ पर जो है, क्योंकि ये तो हम बेसिक कंडीशन मान रहे हैं कि जब पाँच पर रही होगी सुई तब जो है पच्चीस मिनट मिनट हैंड और आ, घंटे की सुई और मिनट की सुई में 25 मिनट का पीछे रही होगी, पीछे होती है। परंतु जो हमने गणना की है यहाँ पर उसके आधार पे दोनों का अंतर जो आ रहा है वो कितना आ रहा है, एक सौ अस्सी बटे तेरह मिनट आ रहा है। अतः पाँच बजे के पश्चात जब मिनट की सुई पच्चीस plus twenty five plus one upon one hundred eighty upon thirteen minutes अधिक चलती है। अब क्या कर रहे हैं, जब मिनट की सुई चलेगी तो वह क्या करेगी, 25 मिनट का जो ये गैप है, प्रारंभिक जो गैप है, और उसके बाद जो है 180 अपॉन थर्टीन मिनट्स का जो आपका गैप है, तो कुल मिला के इतना जो अंतर है वह क्या होगा, उसने ज़्यादा चलना है। अब दोनों सुइयां जो है मिलकर वह समय बताती हैं जब महेश घर से निकला था। तो ये जो टाइम आपका आ रहा है ये बता रहा बताता है महेश जिस समय घर पे निकला, तो ये हमने दूरी हमने कैलकुलेट कर लिया। अब आगे देखते हैं, मिनट की सुई द्वारा 25 धन एक सौ अस्सी बट्टे तेरह twenty five plus one upon eighty upon thirteen minutes की अधिक दूरी तय करने में लगा समय। देखिए हम पहले कैलकुलेशन कर चुके हैं कि एक मिनट में जो है मिनट हैंड द्वारा आर हैंड घंटे की सुई की तुलना में जो समय अंतराल हमारा रहता है वो एक मिनट की तुलना में कितने क्या रहता है, बारह बट्टे ग्यारह का रहता है। तो जब हमने क्या करना है, पच्चीस धन एक सौ अस्सी बट्टे तेरह मिनट का हमें जब समय अंतराल निकालना है तो उन दोनों में अंतर कितना होगा, इसको हम बारह बट्टे ग्यारह से हम गुणा कर देंगे। तो इसको पूरा हम हल करेंगे तो आपका जो वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है, five hundred five upon thirteen into twelve over eleven minutes. इसको हम पूरा सिंप्लीफाई करेंगे, फाइव हंड्रेड फाइव और ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करके, और यहाँ पर थर्टीन और हमने अलेवन को मल्टीप्लाई कर दिया तो ये वैल्यू आ जा रही है आपकी, और उसको डिवाइड भी कर देंगे वन फोर्टी थ्री से, तो ये आ रहा है forty two minute, forty two minute, forty two whole fifty four upon one forty three minute, इतने मिनट आ जाएगी। तो इसका मतलब है कि जब महेश घर से निकला था तो उस समय जो समय हो रहा था वो यह हो रहा था। तो इसमें थोड़ा सा है अभ्यास की आवश्यकता है, और हम जो है प्रैक्टिस इससे संबंधित प्रश्नावली जो है आप डिस्क्रिप्शन में हम आपको उपलब्ध करा देंगे। तो फ़िलहाल के लिए इस पार्ट में इतना ही। हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।